आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे अकाउंट के बारे में जो हर किसी के लिए सेविंग का एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। हम बात कर रहे हैं sbi के basic savings bank deposit account यानी कि BSBD अकाउंट के बारे में। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इस अकाउंट के फीचर्स, बेनिफिट्स और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। SBI का ये जो basic savings bank deposit account यानी कि BSBD अकाउंट है, इसे जीरो बैलेंस अकाउंट भी कहा जाता है। यानी इस अकाउंट को खोलने के बाद आपको कोई भी मिनिमम बैलेंस मेंटेन करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ये अकाउंट उन लोगों के लिए परफेक्ट है जो बेसिक बैंकिंग सर्विसेज का यूज करना चाहते हैं बिना किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के। अब बात करते हैं इस अकाउंट के फीचर्स के बारे में। तो इसमें सबसे पहला है जीरो बैलेंस रिक्वायरमेंट। इसमें आपको मिनिमम बैलेंस मेंटेन नहीं करना पड़ता है, चाहे अकाउंट में पैसे हो या ना हो, आपका अकाउंट चालू रहेगा। फ्री एटीएम या फिर डेबिट कार्ड। आपको इस अकाउंट के साथ एक रुपए डेबिट कार्ड मिलेगा जो कि बिल्कुल फ्री होता है। अनलिमिटेड ट्रांजैक्शंस, आपको sbi के ब्रांच और एटीएम पर फ्री में ट्रांजैक्शन करने की फैसिलिटी मिलती है। लेकिन अगर आप दूसरे बैंकों के एटीएम से पैसे विड्रॉ करते हैं तो इसमें आप तीन बार फ्री में ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, लेकिन इसके बाद चार्जेस लगते हैं और ये चार्जेस लगभग 20 से 25 रुपए के बीच में होते हैं। नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग सर्विसेज, इस अकाउंट के साथ आपको sbi के मोबाइल बैंकिंग ऐप और नेट बैंकिंग सर्विसेज का एक्सेस मिलेगा, जिसे आप अपने अकाउंट को घर बैठे-बैठे मैनेज कर सकते हैं। इसमें आप SBI योनो ऐप के थ्रू अपने अकाउंट से रिलेटेड सारे काम ऑनलाइन अपने फ़ोन से ही कर सकते हैं। और sbi का ये जो योनो एप्लीकेशन ये काफ़ी इजी टू यूज़ है। पासबुक फैसिलिटी, इस अकाउंट पर आपको पासबुक फैसिलिटी भी मिलता है, जिसमें आप अपने अकाउंट के ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड मेंटेन कर सकते हैं। अब आगे जानते हैं कि इस अकाउंट को कौन-कौन से लोग ओपन कर सकते हैं, यानी इस अकाउंट को ओपन करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो इस अकाउंट को ओपन करने के लिए इंडियन रेसिडेंट होना जरूरी है, यानी भारतीय नागरिक इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड भी होना चाहिए। इस अकाउंट को खोलने के लिए कोई एज लिमिट नहीं है। माइनर भी यानी कि 18 साल से कम के एज वाले भी इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, लेकिन इस अकाउंट को ओपन करने के लिए उनको अपने गार्डियन का भी आईडी प्रूफ देना होगा। अब आगे जानते हैं कि आप इस अकाउंट को कैसे ओपन कर सकते हैं। तो इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आप sbi के किसी भी नियरेस्ट ब्रांच में विजिट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने बेसिक डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड और एड्रेस प्रूफ देना होगा। बैंक में जाने के बाद आपको एक अकाउंट ओपनिंग फॉर्म भी फिल करना होगा। डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने के बाद आपका अकाउंट इजीली ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों ये है sbi का basic saving bank deposit account यानी कि BSBD अकाउंट। अगर आप भी अपना जीरो बैलेंस अकाउंट खोलना चाहते हैं तो sbi का BSBD अकाउंट आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इसी के साथ उम्मीद करते हैं कि यह जानकारी आपको काम की लगी है। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और ऐसे ही जानकारी के लिए इस चैनल को Subscribe करें।